हेलो फ्रेंड्स, आज बात करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपनी है, मुझे बहुत अच्छी लगी है ये। मैंने पूरी जब इसके एनालिसिस किया तो शानदार कंपनी है dreamfolks services ltd। ये स्मॉल कैप ग्रुप की कंपनी है, 2600 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का 32 वीक का लो है 397, हाई है 847। कंपनी का जो स्टॉक पी है, जो स्टॉक का पी है वो 34.2 है, इंडस्ट्री पी 39.4 है। उसके कंपैरिजन में स्टॉक अभी भी सस्ता है। अगर इसका खुद स्टॉक का 3 ईयर का एवरेज पी निकालें तो वो आता है 41 के अराउंड, तो उसके कंपैरिजन में अभी स्टॉक सस्ते लेवल पे ट्रेड कर रहा है। उसके बाद आ जाती है डिविडेंड यील्ड। कंपनी का dividend yield and dividend pay out almost negligible है, ठीक है, कोई बात नहीं, स्मॉल कैप कंपनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डिविडेंड नहीं देती, चलेगा। यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट चीज़, R O C and R O E 77% and 60%, गजब के आर ओ ई आर ओ सी है। इसके साथ में अगर आप देखोगे इंटरेस्ट कवरेज, इस पे कंपनी पे debt, debt to equity ratio है ही नहीं, नेग्लिजिबल, कंपनी पे नेग्लिजिबल डेट है। इंटरेस्ट कवरेज 113, इबिटा इतना शानदार आता है कंपेयर, क्योंकि डेट है ही नहीं। मार्केट कैप टू सेल्स भी 2.4 का है, कंपनी ना अंडर वैल्यूड है ना ओवर वैल्यूड है। इस हिसाब से देखें तो ईवी बाई ईबिट भी सेम उसी हिसाब को इंडिकेट करता है, ना ओवर वैल्यूड ना under valued, it's 25, that's fine. PEG देखिए, पेग का देखोगे तो कंपनी अभी अंडर वैल्यूड है, वो क्योंकि वो इसी के हिसाब से पी के हिसाब से आता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए ये 0.78 है, अगर 1 होता है मतलब जितनी कंपनी ग्रो कर रही है उसके हिसाब से प्राइस रन कर रही है उसी के हिसाब से पी, बट कंपनी ज़्यादा फास्ट ग्रो कर रही है, पी अभी इतना बढ़ा नहीं है, बीच में काफ़ी ज़्यादा हो गया था, अभी मार्केट सॉरी स्टॉक करेक्ट हो रखा है, इसलिए एकदम सस्ते वैल्यूएशन, सस्ते नहीं कहूँगा, रीजनेबल वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। प्रमोटर होल्डिंग 66% है, कोई स्टॉक प्लेज नहीं है। एफ I I D I की होल्डिंग शानदार है, आपको कॉन्फिडेंस देगी 5.2% एंड 9.2% है, गजब का है। इसके बाद आ जाते हैं कंपनी के रिजर्व पे। कंपनी का रिजर्व है 185 करोड़ और उसके अगेंस्ट में डेट देखिए 1 करोड़, 1.3 करोड़, कुछ भी नहीं है उसके अगेंस्ट में। अब मज़ेदार बात यह है कि ये कंपनी करती क्या है और इसका जो बिजनेस मॉडल है उसके हिसाब से को आपको और कॉन्फिडेंस आएगा। ये 2008 में इनकॉर्पोरेट हुई dreamfolks services ltd। ये मेनली है largest airport service aggregator. Mainly क्या इसका बिजनेस क्या है कि जितने भी जैसे एयरपोर्ट हैं उन पे डोमेस्टिक लेवल पे, इंडिया के लेवल पे, वहाँ पे क्या करवाती है, लॉज सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है, चाहे उसमें आपको फूड बेवरेजेस का हो। आगे मैं इसकी पूरी पीपीटी में डिस्कस करूँगा कि और उसमें ये मार्केट लीडर है, गजब की बात है, इसके 90% मार्केट शेयर इसी कंपनी का है, तो वो आपको कॉन्फिडेंस देता है। और हमेशा अगर इस टाइप की न्यू एज कंपनी आती है और वो मार्केट लीडर होती हैं, वो हमेशा ज़्यादा रिटर्न देती हैं। ये पुराना कहीं का भी आप इतिहास लेके देख लीजिए, जब बेस्ट होता है मार्केट लीडर में इन्वेस्ट करो, स्पेशली जब न्यू एज कंपनी आती है उसमें।
पूरा पीपीटी में डिस्कस करेंगे क्या बिजनेस मॉडल है इनका, ठीक है। वन ईयर का चार्ट देखते हैं, यहाँ पे देखिए कंपनी ने यहाँ से रन किया, इसके बाद यहाँ सडन फॉल हुआ और उसके बाद से लगभग लास्ट सिक्स मंथ से स्टॉक उसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है, फ्लैट ट्रेड कर रहा है। और बेस्ट चीज़ ये होती है, स्मार्ट इन्वेस्टिंग वो होती है जिसमें जब स्टॉक बेरिश मोड में होता है तब उसमें इन्वेस्ट करो, ना कि भागते हुए शेयर को। भागते हुए शेयर में इन्वेस्ट करोगे वो स्टॉक थोड़ा और ऊपर जाएगा और फिर वो धीरे धीरे नीचे आता है, ऐसा ही होता है अंटिल और अनलेस अर्निंग अच्छी नहीं आ रही हो। बट यहाँ पे देखिए फ्लैट, तो मेरे को इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अभी ठीक लग रहा है। पी रेशियो देखिए, P ratio last one year का देखते हैं, कंपनी का ईपीएस स्लोली स्लोली ग्रो कर रहा है। पी देखिए यहाँ पे कंपनी का पी था 58 का, 59 का, और अभी कितने पी पे मिल रहा है आपको, 34 के पी पे मिल रहा है, और ईपीएस ग्रो कर रहा है, तो परफेक्ट है। क्यों? और इसमें आगे देखेंगे कि जो बड़े इन्वेस्टर हैं, स्मार्ट इन्वेस्टर कौन किस किस का इन्वेस्टमेंट है, तब आपको और कॉन्फिडेंस आएगा। इसके बाद आ जाते हैं इसके प्रोस देखो, रिड्यूस द डेट, कंपनी ने डेट रिड्यूस करके ऑलमोस्ट जीरो कर दिया, वन करोड़ का डेट है, डेट फ्री कंपनी मान सकते हो। गुड क्वार्टर एक्सपेक्टेड है, क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, हर क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे कंपनी ग्रो कर रही है। प्रॉफिट ग्रोथ देखें अगर लास्ट फाइव ईयर का 44 परसेंट के अराउंड है, गजब का है। कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी देखें थ्री ईयर का 33 है, बट लास्ट वन ईयर का देखो तो अराउंड 60 परसेंट है, जो कि गजब का है। इसके बाद आ जाते हैं पीयर कंपेरिजन। इस मिसलेनियस मतलब ये स्पेशली ये जितने भी B S C, N S C, C D S L, ये इन सब का क्या है कि ये इनके इसी सेक्टर से आती है। इस सेक्टर का देखो तो देखो 37 का है एवरेज, इसका 34 का है। इसके आर ओ सी की कंपैरिजन करते हैं, यहाँ 13 एंड 13, ये R O E R O C, और इसका देखिए क्या गजब का है, सेवेंटी सिक्स सिक्सटी परसेंट, जो आपको कॉन्फिडेंस देता है। अब आपको कहोगे कि सर साहब यहाँ ये तो आई एक्स का भी 51 एंड 39 का है, तो फिर यहाँ पे ग्रो, यहाँ R O E R O C अच्छा है, बट कंपनी की N quarter on quarter growth अच्छी नहीं आती, इसलिए स्टॉक नहीं चलता है। और इस स्टिल देखिए अभी कितना 50 परसेंट करेक्ट वो हो चुका है, आई एक्स तीन सौ थ्री हंड्रेड से वन फिफ्टी के अराउंड ट्रेड कर रहा है, वन फोर्टी, और स्टिल इसका पी थर्टी नाइन है, इसलिए स्टॉक नहीं चल रहा और ग्रोथ है नहीं उसके साथ में। पेग रेशियो देख लेते हैं, पेग रेशियो देखिए यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन एट है और यहाँ टू पॉइंट जीरो है। कहने का मतलब ये है कि कंपनी की प्राइस ऑलरेडी भाग चुकी है, अर्निंग्स आती नहीं है तो नहीं चलेगा। और ये इसमें मेरे को पोटेंशियल दिखता है कि अभी भी ये अंडर वैल्यूड कह सकते हो पेग रेशियो, पी रेशियो के हिसाब से और ग्रोथ स्टोरी के हिसाब से। देखिए नेक्स्ट है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। यहाँ देखिए हर एक होता है कि आप लास्ट दिसंबर से कंपेयर करो, अच्छा अच्छी ग्रोथ है 305, यहाँ यहाँ हर क्वार्टर ऑन क्वार्टर मतलब हर नेक्स्ट क्वार्टर में ज़्यादा रेवेन्यू आ रहा है। देख लीजिए continuously 60, 98, 99, 160, 171, 204, 238, 266, 282 and 305।
कंटिन्यूसली ग्रोथ आ रही है। यहाँ पे मार्जिन्स डेफिनेटली कंप्रेस हुए हैं, जो थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट बोल सकते हो। यहाँ 12 से 13 परसेंट, चौदह परसेंट के थे, अभी सात नौ परसेंट। बट कंपनी का गाइडेंस आया है कि एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के हिसाब से ये नाइन टू इलेवन परसेंट का इनका ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन रखने का टारगेट है, वो ठीक है। कई बार मार्जिन कंप्रेस होते हैं। इसके बाद में देखिए प्रॉफिट में वो आपको नहीं दिखेगी कंसिस्टेंसी जो रेवेन्यू में है, तो वो डेफिनेटली सपोर्ट नहीं कर पा रही और जब तक प्रॉफिट ग्रोथ नहीं आती है थोड़ा सा स्टॉक स्लो हो जाता है और इसीलिए स्टॉक करेक्ट होके वहीं ट्रेड कर रहा है अभी। बट अभी वैल्यू के हिसाब से मेरे को ठीक लग रहा है। इसके बाद में आ जाते हैं सेल्स ग्रोथ 2018 से देखिए कंटिन्यूसली, ये कोविड को छोड़ दीजिए क्योंकि इसका बिजनेस मॉडल है ये किस पे एयरपोर्ट के लॉज, और वहाँ पे जब कोविड आया तो यहाँ पे क्या हुआ, सारा का सारा एयरपोर्ट सब कुछ उस वक्त बंद हो गया था, लॉकडाउन हुआ था। उसके बाद से वापस कितनी फास्ट ग्रोथ है, one zero six two eighty two triple seven seven three and then one thousand. इसी के हिसाब से देखिए यहाँ पे प्रॉफिट में ग्रोथ है, बट लास्ट वन ईयर के अंदर इसमें ग्रोथ आई नहीं है। देखिए यहाँ 2023 का जो था 73 के, अभी 77, तो ऑलमोस्ट फ्लैट से रिटर्न है, इसीलिए स्टॉक अभी ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया है। देख लीजिए प्रॉफ सेल्स में ग्रोथ आया है, आप देख सकते हो लास्ट ट्रेलिंग तो 72% का गजब का है, बट प्रॉफिट में उतना यूजुअली ये होता है, अगर यहाँ 72 एम एम मान के चलता हूँ, ये प्रॉफिट ग्रोथ उससे ज़्यादा आना चाहिए, बट यहाँ पे कम है, इसीलिए स्टॉक स्टेबल है। बट जिस तरीके का ये बिजनेस मॉडल है, आगे ग्रोथ की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि अभी आप देखिए जितनी पहले बस स्टॉप पे भीड़ होती थी, आप एयरपोर्ट पे जाइए, वैसे ही आज जैसे जैसे पब्लिक की बाइंग कैपेसिटी बढ़ रही है, लोग ज़्यादा एयर ट्रेवल कर रहे हैं, तो इस हिसाब से जो एयर लाइंस जो अभी तक लॉस में चल रही थी और उससे उसके आसपास के जो बिजनेसेस हैं उनके ग्रोथ की बहुत पोटेंशियल है आने वाले 5 से 10 साल में, इसलिए मेरे को ये कंपनी अच्छी लगी। यहाँ पे stock C A G R eighteen percent, last one year में स्टॉक ने कुछ रिटर्न ज़्यादा दिया नहीं, इसीलिए ये मेरे को अंडर वैल्यूड लग रहा है और यहाँ पे बाइंग के अच्छा मौका दिखता है। आर ओ ई देखिए, रिटर्न ऑन इक्विटी बढ़ा है लास्ट ईयर का 60%, जो आपको और कॉन्फिडेंस देगा। यहाँ पे बैलेंस शीट की बात कर लेते हैं, कंपनी के रिजर्व्स देखिए कंटिन्यूसली ग्रो कर रहे हैं। इसके बाद में बोरोइंग यहाँ पे 7398 और अभी तो बोरोइंग ऑलमोस्ट ख़त्म, 1 करोड़ रह गया, तो वो डेट जस्ट 1 करोड़ का है। इसके बाद आता है कैश फ्लो, कैश फ्लो बहुत ही गजब का है। यहाँ देखिए यहाँ पे माइनस से अभी प्लस में आ गया है ऑपरेटिंग एक्टिविटी से। देखिए ऑपरेशन से कंटिन्यूसली ग्रोथ आ रही है यहाँ पे, receivable negative, payable positive, good. उसके बाद में आ जाते हैं आप अपनी इन्वेस्टिंग, कंपनी ने जितना आता है उसमें से देखिए यहाँ पे सिक्स थर्टी करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, टोटल क्या 45 तो इन्होंने इन्वेस्टमेंट परचेज किए, इसके बाद में कुछ उन्होंने सोल्ड किए, तो ऑन एंड इसको प्लस माइनस करके ये 30 आया, बट कंपनी कंटिन्यूसली अपनी एक्सपांसन पे फोकस्ड है। उसके बाद में आ जाते हैं फाइनेंशियल एक्टिविटी, देखिए कुछ बोरोइंग है ही नहीं, रीपेमेंट सब जो भी थोड़ा बहुत था बचा था सब खत्म कर दिया है ऑलमोस्ट। इसके बाद आ जाते हैं डेट डेज इम्प्रूव हो रहे हैं, 137 वन छोटा हो रहा है, तो उस और इसी के इनमें क्या है, डेज पेबल, इनको सारा पैसा एडवांस में ही आ जाता है। और कैश कन्वर्जन साइकिल देखिए छोटा हो गया है, तो अच्छी बात है, फटाफट पैसे का सर्कुलेशन हो रहा है, जितना पैसा जल्दी घूमेगा वापस उनके पास आएगा, उसके बाद में उसको फिर इन्वेस्ट करेंगे, ऐसे ही ग्रोथ स्टोरी चलती है। ये देखिए आर ओ सी यहाँ कोविड में कम हुआ, इसके बाद में देखिए वापस उसी 25% अब 77%, गजब का। अब आ जाते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न, जो आपको और कॉन्फिडेंस देगा। प्रमोटर होल्डिंग 67, 66 ऑलमोस्ट सेम है। एफ I I D I की होल्डिंग, एफ I I ने होल्डिंग सितंबर से कम की है 5%, बट डी आई ने बढ़ा दिया है 7% से अभी 9% पे पहुंच गए। और इसमें देखिए आपको मोतीलाल ओसवाल फोकस्ड फंड की ने अब भी दिसंबर क्वार्टर में 4% हो बस स्टॉक बाई किए हैं। अबाकस ग्रोथ फंड, जो कि अबाकस ग्रोथ फंड है, ये आशीष कचोलिया जी का, इन्होंने भी इसमें, हालांकि इन्होंने होल्डिंग धीरे धीरे कम कर रहे हैं, बट स्टिल इनकी भी होल्डिंग है। ये एक अनदर स्मॉल कैप फंड है जिसने रिसेंटली दिसंबर क्वार्टर में इसमें हो, तो कुछ लोग कम करते हैं कुछ ज़्यादा, बट ये आपको कॉन्फिडेंस देते हैं कि होल्डिंग अच्छा खासा है, तो उस हिसाब से फ्यूचर पोटेंशियल। अब इसकी देखिए आप, मैं पीपीटी दिखाता हूँ आपको। ये dreamfolks, ये जितने भी एयरपोर्ट पे लॉज हैं, इनमें सर्विसेज जो जहाँ पे मिलती हैं इन एयरपोर्ट पे सारी, चाहे उसमें फूड हो, स्पा हो, या फिर टिकट बुकिंग से रिलेटेड हो, सारा कुछ हो। ये रेवेन्यू अपन ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, मैं ज़्यादा नहीं करूँगा इसमें क्योंकि ऑलरेडी सब अपन देख चुके हैं। इसके बाद आ जाते हैं बिजनेस, इनकी स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है कंपनी के। India's leading airport service aggregator और मार्केट लीडर है इसमें एयरपोर्ट लॉज एग्रीगेशन इंडस्ट्री में इंडिया में। डाइवर्सिफाइड सर्विस पोर्टफोलियो जिसमें सारे टाइप के अभी क्या क्या सर्विसेज हैं वो देख लेंगे। इंडिया में 58 लॉज हैं क्यों को कवर करती है ये, और 1500 plus touch point across the 500 cities. और टेक सबसे बड़ी बात है कि एसेट लाइट मॉडल है, क्योंकि जब एसेट लाइट मॉडल होता है तो आपकी इनपुट को इनपुट कॉस्ट ज़्यादा नहीं आती, और उसमें क्या होता है कि आपको हमेशा ये जो R O E R O C हमेशा अच्छा रहता है, और ऐसे बिजनेस फेल होने की संभावना कम होती है जो बिजनेस लाइट होते हैं, और उनमें मनी जल्दी सर्कुलेट होता है। तो इसीलिए देखिए इनकी हाई आर ओ सी है यहाँ पे। तो इस टाइप के हमेशा ये ग्रोथ स्टोरी होती है, वो हमेशा आपको प्रॉफिट देने की संभावना इनमें ज़्यादा होती है। इसके बाद आ जाते हैं कि कंपनी का बिजनेस ओवरव्यू क्या क्या है, ये इनके थ्रू देखिए बैंक्स का ये तो कैसे कैसे क्या कराती है, ये सब पढ़ सकते हो आप। इसके बाद में इनकी एक्सेस सर्विसेज क्या हैं, लॉज एक्सेस है, spa, wellness, food and beverages, airport transfer, इसके बाद स्लीपिंग पोर्ट्स एंड ये सारा कुछ, वीज़ा सर्विसेज, ये सब कुछ इनका है। तो ये सारी चीज़ें आगे ग्रो करनी है, इसलिए ये कंपनी में ग्रोथ पोटेंशियल ज़्यादा है। अभी इसके अवार्ड्स देखिए, बेस्ट ब्रांड 2023 का, वर्ल्ड्स बेस्ट इमर्जिंग ब्रांड 2023, इंडियाज इम्पैक्टफुल सीईओ, तो ये सारा देख सकते हो। तो इस हिसाब से आपको और ज़्यादा ये कंपनी की डेप्थ में समझ में आएगा कि कंपनी किस तरीके से ग्रो कर रही है, और इसमें जो मैनेजमेंट को लेके या इसके कंपनी की ग्रोथ स्टोरी को लेके और ज़्यादा आप अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। इसके बाद आ जाते हैं टेक्निकल्स पे। अब इन्वेस्टमेंट की बात है भैया, तो इन्वेस्टमेंट में मैं हमेशा मंथली और वीकली, मंथली चार्ट पे देखिए यहाँ बाइंग सिग्नल है, क्यों?
और इसके सपोर्ट देख लेते हैं। स्टॉक एस जब वीक चल रहा हो स्टॉक तब बाई करना होता है, ऐसा नहीं कि भागते हुए स्टॉक को पकड़ा। ग्रोथ स्टोरी पकड़ो, जो अभी ग्रोथ स्टोरी है, स्टॉक करेक्ट होकर ट्रेड कर रहा है, उसमें इन्वेस्ट करना है। यहाँ five two four Fibonacci support S one पहला support, S two five zero eight और थर्ड वन फोर, इनके बीच में ट्रेड कर रहा है एस टू और एस वन। तो यहाँ पे मुझे ये ठीक लग रहा है। एक फाइव फोर फिफ्टी का आप इस स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे बाइंग की जा सकती है। वैसे बाई सेल होल्ड एंड इनकी मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं करता, बट टेक्निकली और उससे भी ज़्यादा फंडामेंटली और फ्यूचर ग्रोथ की स्टोरी के हिसाब से मुझे ये स्टॉक जी काफ़ी ठीक लगा है। इसके बाद देख लेते हैं इसका कैंडल स्टिक चार्ट। इसमें देखिए ये वीकली चार्ट है, ऑलमोस्ट यहाँ पे फ्लैट ट्रेड कर रहा है लास्ट सिक्स मंथ से। स्टॉक ने अपने लास्ट जो लो था उसको अभी भी ब्रीच किया नहीं, उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो मुझे अच्छा लग रहा है इस लेवल पे। बाकी आप अपना खुद ड्यू डिलीजेंस करिए, उसके बाद डिसीजन लीजिए। बाई सेल होल्ड का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.